Noori yummy food को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए और मेरी वीडियो पाइए सबसे पहले फ्री में। अस्सलाम वालेकुम my viewers, welcome to Noori yummy food. आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ आलू वड़ी की रेसिपी। इसे गुजराती में पात्रा कहते हैं और महाराष्ट्र में इसे आलू वड़ी के नाम से जानते हैं। ये फ्राई आलू वड़ी की रेसिपी है। इसकी सब्ज़ी भी बनाई जाती है, जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ये आलू वड़ी अरवी के पत्तों से बनाई जाती है और ये बनाने में बहुत सिंपल और खाने में बहुत tasty होती है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले please subscribe my channel. So let's start. तो सबसे पहले मैंने ये पत्ते लिए हैं और इसकी जो डंठल दिख रही है वो हम इस तरह से काट देंगे। और अब हम एक बॉल लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक कप बेसन, हाफ़ टी स्पून हल्दी और अब हम इसमें डालेंगे पाउडर मसाले। तो इसमें मैंने लिया है वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून सौंफ और ज़ीरे का पाउडर, वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून आमचूर पाउडर और वन टीस्पून चाट मसाला पाउडर। तो ये सारे मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून सफ़ेद वाले तिल हैं ये, आधे हम बाद में यूज़ करेंगे फ्राई के लिए। और इसमें डालेंगे ginger garlic paste one fourth teaspoon. अब इसमें हम डालेंगे आधा नींबू का रस। अगर आपके पास खटाई है तो आप वो भी डाल दीजिए इसमें। ये हम महाराष्ट्रियन स्टाइल में बना रहे हैं। अगर आप गुजराती स्टाइल में बनाना चाहते हैं तो इसमें आप थोड़ा सा गुड़ भी ऐड कर दीजिए, तो वो आपका पातरे का बैटर रेडी हो जाएगा। पर यहाँ पर हम आलू वड़ी का बैटर बना रहे हैं, तो ये सारा हम मिक्स कर लेंगे। मसाले हमने सारे डाल दिए हैं इसमें। अच्छे से मिक्स करना है इसे। और जो बेसन है जो वो हमने छान कर लिया था पहले से ही, तो इसलिए इसमें लम्स नहीं बने हैं। तो आप भी छना हुआ बेसन इस्तेमाल कीजिए। तो फ्रेंड्स, अब इसमें हम डाल रहे हैं चावल का आटा वन टेबलस्पून। अगर आप चाहें तो इसकी जगह सूजी भी डाल सकते हैं। इससे बहुत कुरकुरी आलू वड़ी तैयार होती हैं। तो बैटर तैयार है। अब हम लेंगे पत्ते और इनको उल्टी साइड से इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर बैटर डालेंगे और इसे उंगलियों की मदद से ही हम अच्छी तरह से चारों तरफ लगा लेंगे। इन पत्तों को एक दूसरे के ऊपर कैसे रखना है वो आप ध्यान से देखना, आगे मैं बताऊंगी। सो फ्रेंड्स, देखा आपने, इन पत्तों को मैंने एक दूसरे की अपोजिट डायरेक्शन में रखते हुए बैटर लगाया है। और अब हम इन सारे पत्तों में बैटर लग गया है। अब इसे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। आप देखिए, पहले ऊपर से फिर दोनों साइड से उंगलियों से प्रेस करते हुए फिर इसे इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। वीडियो आपको ध्यान से देखना है।
और इसके जो किनारे बचे हैं, इसे भी हम पहले इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फिर बाकी को हम इसी तरह कंटिन्यू करेंगे। तो ये देखिए, एक रोल हमारा तैयार है और ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। और ये एक रोल हमने छः से सात पत्तों से मिलाकर बनाया है। और जो बाकी के बचे हुए पत्ते थे, उसको भी मैंने इस तरह से तैयार कर लिया है। और ये भी मैं आपको फ़ोल्ड करके दिखा रही हूँ। अगर आप लोगों को आलू वड़ी के जो गोल वाले शेप हैं, उन्हें आप थोड़ा बड़ा रखना चाहते हैं तो सारे पत्ते आप एक साथ ही रख के फ़ोल्ड कर लीजिए। तो इससे आपके शेप बड़ा बन जाएगा आलू वड़ी का और वो देखने में अच्छे लगते हैं। सो फ्रेंड्स देखिए, ये दूसरा भी हमारा तैयार हो गया है और इसके किनारे भी अच्छे से सील हो गए हैं। अब इन दोनों को पहले हम स्टीम करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक पुरानी कढ़ाई ली है और इसमें थोड़ा सा पानी मैंने रखा है और इसके ऊपर हम इस तरह से छन्नी रखेंगे या फिर आपको जैसे स्टीम करना है आप वैसे इसे स्टीम कर लीजिए। स्टीमर में भी कर सकते हैं। तो ये हम रख देंगे। ये देखिए। तो अब हम इन्हें कवर करके 15 से 20 मिनट तक स्टीम करेंगे मीडियम फ्लेम पे। सो फ्रेंड्स 20 मिनट हो चुके हैं। अब इन्हें हम खोल के देखते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं हैं। आप उंगली लगाकर चेक कीजिए। इसका मतलब ये रेडी हैं, अच्छे से स्टीम हो गए हैं। अब इन्हें हम निकाल लेंगे। अब इन्हें हम कट करेंगे। इसके हमें आधे आधे इंच के पीसेस बनाने हैं। आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। सो फ्रेंड्स देखिए, ये सारे मैंने कट कर लिए हैं, पीसेस बना लिए हैं इसके और ये देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इन्हें हम फ्राई करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई में फाइव टेबल स्पून के करीब ऑयल डाला है। आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़े से खड़े मसाले। इसमें है थोड़े से सफ़ेद तिल, राई और सफ़ेद ज़ीरा। तो ये सारे हम डाल देंगे और इन्हें अच्छे से पहले तड़कने देंगे। अब इसमें हम एक एक करके आलू बड़ी डालेंगे। इन्हें मैंने दो बार में फ्राई किया है आधे आधे करके।
सो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा मैंने पलट पलट कर इन्हें फ्राई कर लिया है अच्छे से और इनमें बहुत अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब हम इन्हें डिश आउट करेंगे। ये तो अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब हम दूसरे जो बचे हुए हैं उन्हें भी फ्राई कर लेंगे। तो उसी कढ़ाई में हम दोबारा से ऑयल डालेंगे और इनमें वही मसाले जो मैंने बताए थे आपको वो सारे डाल देंगे। तिल और सफ़ेद ज़ीरा, राई। और अब बचे हुए आलू वड़ी को फ्राई कर लेंगे उसी तरह से। तो ये भी फ्राई हो चुके हैं फ्रेंड्स, इनका बहुत ही अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। और ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं ये, आप देख सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे आलू वड़ी बनकर तैयार हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितनी अच्छी लग रही देखने में, बहुत ही अच्छी लगती हैं ये। और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा tasty होती हैं क्योंकि ये क्रिस्पी होती हैं, इसलिए इन्हें खाने में बहुत मज़ा आता है। आप इन्हें मेहमानों के लिए स्नैक की जगह पर भी दे सकते हैं। और इसकी सब्ज़ी कैसे बनाई जाती है वो मैं आपको फिर कभी बताऊंगी अगले वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को ये आलू वड़ी की रेसिपी कैसी लगी मेरी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई tasty recipes लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching.